जैहिन फ्रेंड्स वेलकम टू ओल ओफियू माय यूटूब चैनल वेटू गुल फ्रेंड्स आज है 13 जून वा 13 जून से रिलेटड इस्ट्रैटिक जी के वा करंट अफियर की जितने वी क्वेशन बन सकते हैं पहले वीडियो में हम वे सारे डिसकस करेंगे फ्रेंड्स मैं कल आपके लिए करंट अफियर की वीडियो नहीं लापाया इंतु आज मैं 13 जून को 12 जून वा 13 जून से रिलेटड इस्ट्रैटिक जी के वा करंट अफियर के जितने वी क्वेशन बन सकते हैं सारे डिसकस करेंगे फ्रेंड्स वा पुना आगे वीडियो में हम 12 जून वा 13 जून से रिलेटड करंट अफियर के सभी क्वेशन डिसकस करेंगे तो लेट्स विगन फ्रेंड्स आज 13 जून से रिलेटड इस्ट्रैटिक जी के का पहला क्वेशन एसिया के सबसे बड़ी दूइद्धी साथमक सुरंग का नाम क्या है तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि जोजिला सुरंग एसिया की सबसे बड़ी दूइद्धी साथमक सुरंग का नाम है तो question number first का right answer है, option number C, friends, हाल हे में जो जिला सुरंग बहुत जादा खबरों में रही, आपको बता दूँ, हाल हे में परधान मंत्री नरेंदर मोधी जी द्वरा 2018 ISB को जो जिला सुरंग के निर्मान की सुरवात की गई थी, friends, इस सुरंग को पास करने में तीन घंटे से भी अधिक समय लगता है, तो इस कारण यह सुरंग बहुत जादा खबरों में रही, वह खबरों में होने के कारण static GK से related question बन सकता है, कि एसिया की सबसे बड़ी द्वीद्य साथमक सुरंग का नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि एसिया की सबसे बड़ी द्वीद्य साथमक सुरंग अपने भारत में इस्तित है, जिसको पास करने में तीन घंटे से अधिक का समय लगता है, और इस सुरंग का नाम जो जिलाटानल है, तो friends, question number first से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए, वीडियो का next question है, Question number two, कटास राजमंदिर कहां इस्तित है, तो friends सबसे पहले आपको बतादू कि भारत के पड़ो सीदिस पाकिस्तान में कटास राजमंदिर इस्तित है, तो friends, question number two का right answer है, option number three, friends, हाल ही में कटास राजमंदिर बहुत ज़्यादा ख़बरों में रहा, आपको बतादू, हाल ही में पाकिस्तान उच्चायोग ने कटास राज मंदिर में भारतिया तीर सियात्रियों को जाने की अनुमति दी है यह यात्रा धार्मिक तीर सियात्रों के लिए पाकिस्तान भारत प्रोटोकॉल के तहत संचालित होती है तो friends इस मंदिर में भारतियतीर सियात्रों को अनमती दीजे जाने के करण यहां मंदिर बहुत ज़ादा खबरों में रहा वा खबरों में होने के करण स्टैटिक जीके से रिलेटेड कोईशन बन सकता है कि कतास राजमंदिर कहां इस्तित है तो आपको पता होना चाहिए कि कतास राजमंदिर भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान में इस्तित है तो फ्रेंट्स आपको बता दूँ 1974 इस प्रोटोकोल पर हस्ताक्चर किये गई थे तो फ्रेंट्स क्वेसन नमबर टू से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए फ्रेंट्स ये मंदिर पाकिस्तान में इस्तित है तो मैंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान से रिलेटेड क्वेसन क्या क्या बन सकते है फ्रेंट्स पाकिस्तान की कैपिटल इसलामाबाद, पाकिस्तान की करेंसी पाकिस्तान एरुपिया वा पाकिस्तान के वरतवान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान वा पाकिस्तान की वरतवान प्रेजिडेंट आरिफ अलवी जी है तो friends, question number 2 के साथ साथ आपको पाकिस्तान से related इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है, question number 3, forest man of India कहा जाता है तो friends, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि जादब पाइंग को forest man of India कहा जाता है तो question number 3 का right answer है, option number 3, friends, हाल ही में forest man of India जादब पाइंग बहुत जादब खबरों में रही वा खबरों में होने के कारण static dk से related question बन सकता है कि forest man of India कहा जाता है तो आपको पता होना चाहिए कि जादब पाइंग को forest man of India कहा जाता है तो friends, question number 3 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है, question number 4, डिबुरो सेखोवा राष्टे उध्यान कहा है तो friends, सबसे पहले आपको बता दूँ कि भारत के अस्सम राज्य में डिबुरो सेखोवा राष्टे उध्यान इस्तित है तो question number 4 का right answer है, option number B friends, हाल ही में डिबुरो सेखोवा राष्टे उध्यान बहुत जादा ख़वरों में रहा friends, यहाँ अस्सम में हिस्तित है, तो मायन में तुरंत कलिक हो जाना चाहिए कि एक्जाम के दिर्ष्टी कोंट से अस्सम से related question क्या क्या बन सकते है friends, आपको बता दूँ, अस्सम के capital दिसपूर, अस्सम के वरतमान चेप मिनिस्टर सरवानन सोनोवाल वा अस्सम के वरतमान गवर्नर जगदिस मुखी जी है तो friends, डिबुरु सेख हुआ राष्टे उध्यान के साथ साथ आपको अस्सम से related इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है, question number 5, भारत का पहला सजावटी मचली पार्क कहां इस्तित है तो friends, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि भारत के चेन नई सहर में पहला सजावटी मचली पार्क इस्तित है तो question number 5 का right answer है, option number 2 friends, हाल ही में भारत का पहला सजावटी मचली पार्क बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा आपको बता दूँ मचली उद्योग की बड़े पैमाने पर आवशकता को पूरा करने के लिए हाल ही में कुछ महा पहले देश का सबसे सजावटी पार्क चेन नई में बनाया गया जिस कारण यहाँ बहुत ज़्यादा खबरों में रहा वा खबरों में होने के कारण इस्ट्याटिक जीके से रिलेटेड कोईसन बन सकता है कि भारत का पहला सजावटी मचली पार्क कहां इस्तित है तो आपको पता होना चाहिए कि मचली उद्योग की बड़े पैमाने पर आवशकता को पूरा करने के लिए भारत का पहला सजावटी मचली पार्क भारत की जेन नई सेहर में बनाया गया है तो फ्रेंट्स क्वेशन नमबर फाइव से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का नेक्स्ट क्वेशन है उपन्यास दुखम सुकम के रचियता कौन है यह है उपन्यास दुखम सुकम की रचियता है उपन्यास दुखम सुकम हाल ही में बहुत जादा खबरों में रहा हिंदी साहित्यकार मम्ता कालिया को ब्यास सम्मान 2017 से सम्मानित किया गया है इस सम्मान के कारण सम्मानित होने से ममता कालिया बहुत ज़्यादा खबरों में रही और खबरों में होने के कारण उनका दुखम सुकम उपन्यास भी बहुत ज़्यादा खबरों में है क्योंकि उन्हें दुखम सुकम उपन्यास के लिए ही यहाँ सम्मान दिया गया है तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि मम्ता कालिया को हिंदी साहित्यकार सम्मान ब्यास सम्मान से 2017 में सम्मानित किया गया है और उनके सम्मानित किये जाने का कारण उपन्यास दुखम सुकम ही है तो friends question number 6 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 7 UNICEF India के वर्तमान ambassador कौन है तो friends सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि UNICEF India के वर्तमान UA ambassador हीमादास जे है question number 7 का right answer है option number 2 friends हाल ही में आपको बता दूँ भारतिया धाविका हीमादास को UNICEF India के ambassador के रूप में नियुक्त किये गई है friends ये भारत की सबसे UA ambassador नियुक्त हुई है जिस कारण ये बहुत जादा ख़बरों में रही वा ख़बरों में होने के कारण static gk से related question बन सकता है UNICEF India के वर्तमान ambassador अथवा UNICEF India के वर्तमान युवा ambassador कौन है तो आपको पता होना चाहिए कि भारतिया धाविका हीमादास UNICEF India के वर्तमान ambassador है friends ये हैं हीमादास और ये ही वर्तमान में UNICEF India के ambassador है तो friends question number 7 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए बीडियो का next question है question number 8 अमबा बखा वन्यजीब अभ्यारण कहां है तो friends सबसे पहले आपको बता दू भारत के महाराष्ट राज्या में अमबा बखा वन्यजीब अभ्यारण है तो question number 8 का right answer है option number 6 friends ये वन्यजीब अभ्यारण महाराष्ट में इस्तित है तो मायंड में तुरंत के लिको जाना चाहिए कि महाराष्ट से related question क्या क्या बन सकते है friends महाराष्ट के capital मुंबाई महाराष्ट के वर्तमान चीप मिनेस्टर उदव ठाकरे महाराष्ट के वर्तमान गवर्नर भगत सिंग कोस्यारी जी है तो friends question number 8 के साथ आपको महाराष्ट से related इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 9 बियत नाम की मुद्रा क्या है friends सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि डॉंग बियत नाम की करेंसी है तो question number 9 का right answer है option number 8 friends हाल ही में बियत नाम बहुत जादा खबरों मेरा आपको बता दूँ बियत नाम के उपराष्ट पती डॉंग थाई नौक 11 से 13 फरवरी के बीच भारत के दोरे पर आए थी friends इस यात्रा के दोरान भारत वा बियत नाम के बीच सीधी फ्लाइट की घोष्णा की गई थी तो friends इस फ्लाइट की घोष्णा होने के करण भारत वोर बियत नाम के आपस में संबंध में मजबूत हुए है वा संबंध मजबूत होने के करण बियत नाम भारत की दिर्ष्टिकोंट से खबरों में रहा वाग खबरों में होने के कारण Static GK से related question बन सकता है कि बियत नाम की currency क्या है तो आपको पता होना चाहिए कि डॉंग बियत नाम की currency है तो friends question number 9 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए बीडियो का next question है question number 10 भारत के सबसे लंबे सड़कपुल के लंबाई कितनी है तो friends सबसे पहले तो आपको बता दूं कि भारत के सबसे लंबे सड़कपुल के लंबाई 4.9 km है तो question number 10 का right answer है option number D friends हाल ये में भारत का सबसे लंबा सड़कपुल बहुत ज़्यादा खबरों में रहा आपको बता दूं परदान मंत्री नरेंदर मोधी ने 25 दिसंबर 2018 को असम में ब्रंपुत्र नदी पर इस पुल का उधगाटन किया है जिस कारण यहाँ पुल बहुत ज़्यादा खबरों में रहा वह खबरों में होने के कारण इस्टैटिक जीके से रिलेटेड कोईसन बन सकता है कि भारत के सबसे लंबे सड़कपुल के लंबाई कितनी है तो आपको पता होना चाहिए कि भारत के सबसे लंबे सड़कपुल के लंबाई 4.9 किलोमेटर है question इस प्रकार भी बन सकता है कि भारत के सबसे लंबे सडखपुल की निर्मान किस ने किया है अत्वा भारत के सबसे लंबे सडखपुल का निर्मान कब किया गया है कि परदान मंतरी नरेंदर मोधी ने 25 दिसंबर 2018 को अस्समे बरंपुत्र नदी पर बारत के सबसे लंबे सड़क पुल की निर्मान किया है तो friends question number 10 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए तो friends I hope आपको 12 जून वा 13 जून से related static GK के सभी important question समझ आये होंगे अब बात करते हैं 12 जून से related current affair की तो friends current affair सुरू करने से पहले मैं आपको daily बोलता हूँ कि morning में उठने के तुरंद बाद अपने लिए एक दिन का चोटा सा गोल fix करें जिससे कि आपका दिन फाल्टों के कामों में बरबाद ना हो रात को सोते वक्त सोने से पहले एक बार अपने दिन के रूटीन पर नजर डाले और अनलाइस करें कि जो नई उर्जा को लेकर आप सुबा जागे थी वा दिन का गोल fix किया था क्या वो दिन का गोल आप पूरा कर पाई या नहीं जब तक आप अपने एक दिन का गोल पूरा नहीं कर पाते तो जिन्दकी का गोल कैसे अचीब कर सकते हो तो फ्रेंट्स अब बात करते हैं 12 जून वा 13 जून से रिलेटट करेंट अफियर की तो 12 जून से रिलेटट करेंट अफियर का पहला क्वेशन विश्व खाद्य पुरसकार 2020 से नवा जा गया है तो फ्रेंट्स सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि भारतिय मूल के मिर्दा अमेरिकन बैग्यानिक डॉक्टर रतनलाल को हाल ही में करिशी छेतर में प्रतिश्रित पुरसकार बिश्व खाद्य पुरसकार 2020 से नवा जा गया है ये हैं डॉक्टर रतननाल और इन्हें ही हाल ही में 200 खाद्य पुरसकार 2020 से नवाजा गया है तो question number first का right answer है option number E friends 200 खाद्य पुरसकार 2020 से डॉक्टर रतननाल को नवाजा गया है तो mind में तुरंत क्लिको जाना चाहिए कि 200 खाद्य पुरसकार 2020 से related question क्या क्या बन सकते है friends 200 खाद्य पुरसकार के इस्तापना 1968 इस्वी में की गई थी friends 200 खाद्य पुरसकार के संस्थापक Norman Borlock जी है friends 200 खाद्य पुरसकार के पहले बिजेता कोई है question इस परकार भी बन सकता है तो आपको पता होना चाहिए कि 200 खाद्य पुरसकार के पहले बिजेता Dr. MS. Swaminathan जी है जिनने भारत में भारत की हरित करांती का जनक माना जाता है तो friends question number first से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number two Corona संक्रिमित लोगों के लिए plasma की online उपलब्दता शुरू की है तो friends सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि Corona संक्रिमित लोगों के लिए प्लाजमा की online उपलब्दता भारत के पडोसी देश बंगलादेश द्वारा की गई है तो question number two का right answer है option number three friends अब Corona संक्रिमित लोगों के लिए plasma की online उपलब्दता बंगलादेश द्वारा सुरू की गई है तो मैंड में तुरंत के लिए को जाना चाहिए कि बंगलादेश से related question क्या क्या बन सकते है friends बंगलादेश की capital ढाका बंगलादेश की currency टका वा बंगलादेश के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर सेख हसीना है तो friends question number two के साथ साथ आपको बंगलादेश से related इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है सभी विद्यारतियों की online classes चल रही थी friends किन्तो आपको बता दू हाल ही में करनाटक राज्य सरकार ने कक्छा पास तक के बचों के लिए online classes पर बैन लगा दिया है तो question number three का right answer है option number three friends यहाँ बैन करनाटक राज्य सरकार ने लगाया है तो mind में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि करनाटक से related question चा क्या बन सकते है friends आपको बता दू करनाटक के capital बंगलूरू करनाटक के वरतमान चीप मिनिस्टर बी एसी यदुरुपा वा करनाटक के वरतमान गवर्नर वजुवाई वाला जी है तो friends question number 3 के साथ आपको करनाटक से related इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 4 हाल ही में पहला अरब देश जिसने अपने मंगल मिसन लौंच करने की गोशना की है तो friends आपको बता दू हाल ही में अरब कंट्रियों में पहला कंट्रि साथ अरब अमीरात ने अपने पहले मंगल मिसन को लौंच करने की गोशना की है तो question number 4 का right answer है option number 1 जिहां friends अरब कंट्रियों में यहाँ पहला कंट्रियों है जिसने अपने मंगल मिसन को लौंच करने की गोशना की है current affairs से related question बन सकता है कि पहला अरब देश जिसने अपने मंगल मिसन को लौंच करने की गोशना की है तो आपको पता होना चाहिए कि सायुक्त अरब अमीरात वहाँ पहला अरब देश है जिसने अपने मंगल मिसन को लौंच करने की गोशना की है तो friends, question number 4 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है, question number 5 बिस्व बाल सरम निसे दिवस मनाया गया तो friends, सबसे पहले तो आपको बढ़ा दूँ कि हाल ही में 12 जून को बिस्व बाल सरम दिवस मनाया गया है तो question number 5 का right answer है, option number 5 friends, जैसा कि आपको पता ही होगा कि international level, national level पर बहुत सारे बच्चे फैक्ट्रियों में काम करते हैं तो friends, इस बारे में जागरुकता फैलाने के लिए बिस्व बाल सरम निसे दिवस 12 जून को मनाया गया मायन में तुरंट के लिए को जाना चाहिए कि बिस्व बाल सरम निसे दिवस इंटरनेशनल लेवल पर मनाता कोण है तो आपको पता होना चाहिए कि 12 जून को प्रती एक वर्स सायुक्त राष्ट बिस्व बाल सरम निसे दिवस के रूप में मनाता है तो फ्रेंड्स यहां दिवस सायुक्त राष्ट मनाता है तो मायन में तुरंट के लिए को जाना चाहिए कि सायुक्त राष्ट से रिलेटेड कोईशन चा क्या बन सकते हैं सायुक्त राष्ट के स्ताफना 24 अक्टोबर 1945 संयुक्त राष्ट का हैड़कटर न्यूवार्क वा संयुक्त राष्ट के वर्तमान महासचीब एंटोनियो गुटेरस जी है तो फ्रेंड्स विश्व बाल सरम निशेद दिवस के साथ साथ आपको संयुक्त राष्ट से रिलेटड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का नेक्स्ट ग्वेशन है और अनुमान के दोरान गोशना की है कि बिटवर्ष दोहजार 21-22 के लिए भारत की जीडिप 9.5 रहने की उमीद है तो question number 6 का right answer है option number B friends, यहाँ अनुमान which ratings ने लगाया है तो mind में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि which ratings का मुख्या लेका आए तो आपको पता होना चाहिए कि which ratings का headquarter New York, America में इस्तित है तो friends, question number 6 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 7 हाल ही में किस राज्य सरकार में पंचवटी योजना शुरू की गई है तो friends, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि हिमाचल परदिश के मुख्य मंतरी जैराम ठाकुर ने राज्य के बुजर्ग लोगों के लिए पंचवटी योजना की शुरूवात की है तो friends, question number 7 का right answer है option number C question number 7 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 8 COVID-19 छेतिरिय सुरक्षा मूलियंकन रिपोर्ट में भारत का इस्तान है सबसे पहले आपको बता दू हाल ही में COVID-19 छेतिरिय सुरक्षा मूलियंकन रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें अपने भारत को 56 वा इस्तान पराप्त हुआ है question number 8 का right answer है option number C friends, इस सूचकांक में चेन को 7 वा इस्तान USA को 58 वा इस्तान और पाकिस्तान को 148 वा इस्तान भी पराप्त हुआ है तो friends, भारत के साथ-साथ आपको चीन, USA वा पाकिस्तान से रिलेड़ड भी इतने जानकारी पता होनी चाहिए question number 9 वंदे उतकल जननी सीर्षक से राजिकिय सम्मान प्राप्त करने वाला भारत का पर्थम राज्य है friends, सबसे पहले आपको बता दू हाल ही में वंदे उतकल जननी सीर्षक से राजिकिय सम्मान प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य उडिसा राज्य बना है question number 9 यहार राजिके सम्मान उडिसा राज्य को मिला है तो मैंड में तुरंद क्लिको जाना चाहिए कि उडिसा से related question क्या क्या बन सकते है उडिसा की capital भोनेश्वर उडिसा के वरतमान चेप मिनिस्टर नविन पटनायक और उडिसा के वरतमान गवर्नर गणे सिलाल जी है यह है मैप में उडिसा उडिसा से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए बीडियो का next question है question number 10 भारतिया संगितकार जेने ऑस्ट्रेलियाई सम्मान से नवाजा गया है तो friends आपको बता दूँ हाल है में ऑस्ट्रेलियाई के एक संगित संगटन ने भारतिया संगिता गया सोवा सेकर को इस वर्स एक प्रसिद्ध पदक से सम्मानित किया है तो friends question number 10 का right answer है और आपको पता होना चाहिए कि सोवा सेकर एक भारतिया संगितकार है जिने एक ऑस्ट्रेलियाई फेमस पदक से सम्मानित किया गया है तो question number 10 का right answer है और और इन्हें ही हाल है में ऑस्ट्रेलियाई सम्मान से नवाजा गया है तो friends question number 10 से related आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए वीडियो का next question है question number 11 हाल है में अरजुन चरन स्रेटी का निदन हुआ है ये कौन थे तो friends आपको बता दूँ ये हैं अरजुन चरन स्रेटी static GK के साथ साथ सवी current affair के question समझ आये होंगे friends यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please वीडियो को like और share करना ना भूले इसी के साथ वीडियो का daily update पाने के लिए चैनल को subscribe कर दे friends इसी के साथ जैहिन